तो फ्रेंड्स आज हम पिछली वीडियो को में हमने एडिशन, पांप, सब्टरक्शन, मुल्टिलिकेशन और दिविजन हमने सीखा था और किस तरीके से हम तो आज डिसक्स करेंगे किस तरीके से हम जो परसंटेज हैं तो यहां पर जैसे कि हमने पहले डाटा जो हम तयार किया था, स्टूडेंस का, दो-तिन स्टूडेंस का, तो हम यहां पर इनको परसंटेज का कॉलम इसमें एडि करेंगे, परसंटेज और इसको भी हम यहां से बढ़ा कर देंगे, तो यह रहा परसंटेज का हाइलाइट करेंगे, तो परसंटेज हम अपर इसके से निकालेंगे, परसंटेज का जो फार्मॉला होता है, इक वर्ड सिमिलर जैसे फार्मॉला परसंटेज को होता है, वेसी हमने निकालना है, मैं स्पोस कि हमारे मार्क्स जो हैं वो इस स्टूडेंड के मार्कस उसने उप्टेम की है, तो 270 हमारे पास किस सेल के अंदर है, इस सेल का नाम हम एंटर करेंगे, यह हमारे पास J3, J3 को हमने डिवाइड करना है, इसके साथ जो मैक्सिमम मार्क्स थे हमारे उसके साथ इसको डिवाइड करेंगे, हमेशा की तरह जी से हम परसंटेज निकालते हैं, और उसको हम मल्टिप्लाइख करेंगे, 100 के साथ और उसको करेंगे हम bracket close ठीक है तो ये हमारे पास percentage का हुआ formula इसी formula के थूँ आपने percentage निकालनी है जो की general formula है percentage का तो इसको हम यहाँ पर formula enter करके हम इसको enter प्रेस करेंगे इसके marks जो है वो 54 आए हैं तो बाकि जो बच्चों के जो marks हैं वो हम automatically इसको calculate कर सकते हैं तो जहां से हम उसको formula को copy करेंगे अपने mouse का cursor यहां पे ले जाना है line के उपर तो ये वाला cross आना चाहिए हमारे पास और इसको left mouse के left क्लिक बटन से क्लिक करना है drag करना है जहां तक आपने calculate करना हो उसको यहां पर छोड़ देना है तो देखें आपके इन बच्चों के marks जो हैं वो किस तरीके से यहां पर आटोमेटिकली जो है वो calculate हो गए और यहां से इसके बार्डर हम डालेंगे अब बार्डर जो है यहां इनके इनके लेक्त करके हम यहां जो ही पर सेछेंट करके और तो उनके इनके निगारा पर गो करेंगे चो यहां पराइन क्या हमारे पास परसंटेज और उनके आपने की किसी रिगे से फास्ट कल्कॉलेशन की जो है वह हमने यहां पर की और उसके बार हमारे पास अगर इंको बच्चे उनके ग्रेड देना है तो वह ग्रेड भी हम यहां से इनको दें सकते हैं तो यह ग्रेड हमारे पास हम इनका अब करेंगे ग्रेडिंग तो ग्रेडिंग में हम डालेंगे पार्मॉल्ला अगर जो यहां पर जो परसंटेज की साथ से हम निकालेंगे यह परसंटेज की जो सेल का कालम है वो हम एंटर करेंगे कि अगर percentage है वो 90 के बराबर है या 90 से उपर है तो वो इसको हम A grade है suppose अगर हमारे पास L3 अगर जो L3 है वो हमारे पास A greater than या equal to 90 है तो उसका grade यो है वो आएगा A चीक उसी तरह से अगर L3 यो है वो है greater than equal to 70 है तो हम grade देंगे B उसी तरह से अगर L3 जो है L3 इस percentage जो अगर है ग्रेटर देन या equal to greater than equal to 50 greater than equal to 50 greater than equal to 50 greater than equal to ने इसी करना था greater than equal to 50 अगर है तो grade हमारे पास जाएगा C आएगा उसके बाद में अगर जो L3 है यानि percentage अगर है greater than जा पराबर है तो वह थो इसी तरह से अगर परसंटेज उसकी यहनि एल थ्री वह लेस देन है या इक वर्ड तो है तो अब हमने जितने भी है यहां से हमने शुरू किये हैं जितने एक लगाए हैं जितने भी ब्रेकट्स यहां शुरू किये हैं उतने बंद करने हैं एक दो ती चार और पांच पांच हमने शुरू किये हैं तो पांच पांच ब्रेकट्स यहां वह हमने बंद करने हैं और बंद करने के वर इंटर प्रस करना है इस फार्मिले को आप जो है वो किसी कापी के उपर जो है वो नोट करें क्योंकि एक सिंपल फामुला जो है वो मैंने इसमें डाला हुआ है यही फामुला जो है आप यूज कर सकते हैं ग्रेडिंग करने हैं इसके उपर हम एंटर मारेंगे तो देखते हैं इसका रिजर्ट क्या हुआ तो इसका रिजर्ट है सी ग्रेट क्योंकि इसके मार्क जो है वो 54 परसंट है यहां पर हमने लिखा था अगर इसके मार्क जो है वो पचास परसंट से एबो है यहां पचास के बराबर हैं तो इसका ग्रेड होना तक क्यों कि दाविगे शेयर अभी फार्म्ले को हम अपक्त करेंगे कि कि यहां फिक्क करेंगे पार मले को यहां पर पर आप रघ करेंगे तो यह हमारे पास सब के स्वी आइटों की इनके 50% के उपर हैं और 70 के नीचे हैं तो इनके जो हैं वो मार्स आएं तो अब हम यहां पर थोड़ा कईयों के वो मार्स हैं वो हम थोड़ा कईयों के बढ़ा देंगे थोड़ा देखते हैं इसको चेक करके और तो इसके हमारे पास 68% आएं तो और बढ़ा देंगे देखिए आप इसका चेंज हो गया वी परसंट भी इसका ग्रेड आए यानि इसके 374 मार्स आएं 500 में से तो यह बी ग्रेड हो गया उसी तरह जोड़ा और हम गटाएंगे करेंगे जैसे इसके 35 आएं इसके 30 आएं इसके 38 आएं इसके 42 आएं और इसके 30 आएं तो फुल मलाके इसका इसकी जो नम्राद है वो आएं है 188 आउट आप 500 तो 37.6 परसंट आए तो इसका ग्रेड हमारे पास बाना टीड तो इस तरीड़ी के से हम ग्रेडिंग जो है वो करते हैं उमीद है कि आप सभी को यह पारमले जो है वो पसंद आए होंगे और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल के आइकान लाजमी प्रेश करें ताक आने वाली वीडियो के नोटिपिकेशन आप तक सब आप से पहले पहुंचें और वीडियो को लाइक करें उसलों पर कमेंट करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर फेस्ट बूक के इसरी से देख रहे हैं तो फेस्ट बूक के पेज को लाइक और पालो जोड़ो करें मिलते ही नेक्स्ट वीडियो में कुछ और